महंगाई से जनता परेशान है और ये परेशानी बेरोजगारी की समस्या ने और बढ़ा दी है। लोगों के लिए भोजन जुटाना ही मुश्किल होता जा रहा है। इसे लेकर के कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने सवाल उठाए हैं और दावा किया है कि अब जनता Modi Sarkar की विदाई का मन बना चुकी है। तो क्या कहा है खड़गे ने, देखिए ये रिपोर्ट। देश में महंगाई बढ़ती जा रही है, लेकिन सरकार का ध्यान महंगाई की जगह दूसरे इवेंटों पर लगा हुआ है। हाल ही में दिल्ली में G-20 Summit समाप्त हुआ है, जिसका सियासी लाभ उठाने की तैयारी बीजेपी कर रही है। इसे लेकर के कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा कि अब जब G-20 की बैठक खत्म हो गई है, Modi Sarkar को घरेलू मुद्दों पर अपना ध्यान आकर्षित करना चाहिए। अगस्त में एक सामान्य खाने की थाली का दाम 24 प्रतिशत बढ़ गया है। देश में बेरोजगारी दर 8 प्रतिशत हो गई है। युवाओं का भविष्य अंधकारमय है। Modi Sarkar के कुशासन में भ्रष्टाचार की बाढ़ आ गई है। खड़गे ने कहा कि सीएजी ने कई रिपोर्ट में बीजेपी की पोल खोली है। जम्मू कश्मीर में तेरह हजार करोड़ रुपए का जल जीवन घोटाला सामने आया है, जिसमें एक दलित आईएएस अधिकारी को इसलिए प्रताड़ित किया जा रहा है क्योंकि उन्होंने भ्रष्टाचार उजागर कर दिया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के परम मित्र की लूट हाल ही में फिर से सामने आई है। आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य ने 2019 चुनाव से पहले आरबीआई के खजाने में Modi Sarkar को 3 लाख करोड़ ट्रांसफर करने से सरकारी दबाव का विरोध किया था। यह खुलासा अब सामने आया है। पीएम मोदी सच्चाई पर पर्दा डालने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं, पर जनता Modi Sarkar के ध्यान भटकाने वाले मुद्दों के बजाय सच सुनना और देखना चाहती है। Modi Sarkar ध्यान लगाकर सुन ले कि 2024 में आपकी विदाई का रास्ता जनता ने बनाना शुरू कर दिया है। db live ki report.